नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA_Academy पर। देखिए, हमारा ये यूपीपीसीएस के प्रीलिम के टेस्ट सीरीज का डिस्कशन चल रहा था, जिसमें हम लोग बात कर रहे थे अपने पीडीएफ PAID GROUP के टेस्ट नंबर 11 की। और यह पीडीएफ PAID GROUP टेस्ट नंबर 11 है हमारा पीसीएस मंत्रा का टेस्ट नंबर 2, जहां पर बात की गई है पॉलिटी या फिर यूँ कहें तो राज व्यवस्था के टेस्ट के बारे में। तो फिलहाल इस टेस्ट के हमने अब तक 28 प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया है। इस लेक्चर में हम इसके आगे यानी कि क्वेश्चन नंबर 29 से शुरुआत करने वाले हैं। इसके पहले कि हम लोग लेक्चर की शुरुआत करें, जो भी लोग पीडीएफ PAID GROUP के मेंबर हैं उनको उनकी अगली टेस्ट यानी कि टेस्ट नंबर 42 आज मिल जाएगा और साथ ही साथ टेस्ट नंबर 41 की आंसर की भी उनको आज प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो निश्चिंत रहिए, परेशान मत होइए। और दूसरी चीज़ कि सभी टेस्ट सीरीज को या सभी लेक्चर्स को अंत तक देखने का आप लोग प्रयास किया करिए, थोड़ी-थोड़ी आदत डालिए, समय धीरे-धीरे अब जाता जा रहा है। तो चलिए फिलहाल शुरुआत कर लेते हैं और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। ए, शक्तियों का कठोर पृथक्करण, बी, स्वतंत्र अभिकरणों की व्यवस्था, सी, राज्यों की सत्ता के विरुद्ध मूल अधिकारों की व्यवस्था, या डी, असममित संघवाद। चलिए नीचे से शुरुआत करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले विकल्प नंबर डी की। असममित संघवाद का अर्थ क्या समझते हैं आप लोग, यह बताइए। यही आप लोगों को मुझे लगता है कंफ्यूज कर रहा होगा। देखिए, असहमित संघवाद या इसको विषम संघवाद भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विषम संघवाद। अब तो मेरे ख्याल से आप लोग थोड़ा बहुत समझ रहे होंगे। देखिए होता क्या है इसका अर्थ, जैसे कि मान लीजिए उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया एक तरफ, दूसरी तरफ पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों को ले लीजिए, असम, अरुणाचल, सिक्किम, ठीक है। तो इन तीन राज्यों को ले लीजिए। एक तरफ तो मैदानी भागों के सामान्य राज्यों को ले लीजिए, दूसरी तरफ पूर्वोत्तर भागों के विशेष राज्यों को ले लीजिए। तो मैंने ब-, बोलते समय भी कहा ना, सामान्य राज्य और विशेष राज्य, ठीक है। दरअसल इनकी स्वायत्तता और इनकी शक्तियां जो है संविधान ने कुछ अलग-अलग निर्धारित कर रखी हैं, लेकिन इनकी संवैधानिक स्थिति जो है वह एक दूसरे के समान ही है, यानी कि यह एक ही संघ के अलग-अलग राज्य हैं, जो कि कुछ हद तक कुछ राज्य अधिक स्वतंत्र हैं और कुछ राज्य थोड़ा कम स्वायत्त या स्वतंत्र हैं। केंद्र से उनको कुछ ज़्यादा सुविधा मिल जाती है। आसान भाषा में समझिए कि कुछ राज्यों को केंद्र से ज़्यादा सुविधाएं प्राप्त हो जाती हैं, संविधान उनको कुछ अधिक सुविधाएं दे देता है उनकी भौगोलिक, उनकी ऐतिहासिक स्थिति के कारण, और कुछ राज्यों को र-, संविधान जो है वह सामान्य राज्यों की तरह ट्रीट करता है, उनको किसी भी प्रकार की अधिक सुविधा नहीं प्रदान करता है हमारे देश का संविधान या हमारे देश की सरकारें। ठीक है, तो फिलहाल ऐसे संघवाद को बोला जाता है असममित संघवाद की स्थिति। बात करते हैं अगर विकल्प नंबर सी की, तो इसके बारे में मेरे ख्याल से उतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। हम सबको पता है कि हमारे संविधान में हमको कुछ मूलभूत भौतिक अधिकार दिए हुए हैं जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक हैं, और इन अधिकारों की सुरक्षा की गारंटी भी हमारे भारतीय संविधान के द्वारा ली गई है। राज्य इनका किसी भी प्रकार से हनन नहीं कर सकते हैं और यह अधिकार हमको राज्य की सत्ता के विरुद्ध ही प्रदान किए गए हैं। ठीक है, राज्य अपनी मनमानी नहीं कर सकता है हमारे अधिकारों के खिलाफ जा कर के। यदि राज्य ऐसा करता है तो हम आर्टिकल 32 के अंतर्गत सीधा सुप्रीम कोर्ट जा कर के अपने अधिकारों को पूरा करवा सकते हैं या राज्य को अपने अधिकारों के हनन करने से रोक सकते हैं। बात करें अगर विकल्प नंबर बी की, जो कि स्वतंत्र अभिकरणों की व्यवस्था की बात करता है, तो आपने देखा है कि हमारे संविधान में सीएजी भी है एक तरफ, दूसरी तरफ जो है हमारे संविधान में निर्वाचन आयोग है, तीसरी तरफ हमारे ही संविधान में जो है एक यूपीएससी है और आदि अन्य विभिन्न स्वतंत्र अभिकरण हैं जिस पर केंद्र का किसी भी प्रकार से या केंद्र की सरकार का नियंत्रण नहीं होता है। ठीक है, तो अब इसमें से कौन सा है ऐसा जो हमारे भारतीय संविधान की व्यवस्था नहीं है या विशेषता नहीं है, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शक्तियों का कठोर पृथक्करण हमारे भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। क्यों? तो देखिए, दरअसल हमने देखा शक्तियों का पृथक्करण किनके किनके बीच किया जाता है, कार्यपालिका, ठीक है, के लिख दूं चलेगा, कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका, इन तीनों के मध्य शक्तियों के विभाजन की स्थिति बनती है। भाई तीनों मोस्ट पावरफुल संस्थाएं या इंस्टीट्यूट आप बोल दीजिए, वह हैं यह तीनों। तो हमने देखा कि हमारे संविधान में जो है, जो कार्यपालिका यानी कि जो मंत्रिपरिषद है वह किसके प्रति जिम्मेदार है, वह विधायिका के प्रति जिम्मेदार है। तो जब मंत्रिपरिषद विधायिका या कार्यपालिका जब विधायिका को लेकर के अकाउंटेबल है या फिर उसके प्रति जवाबदेह है, तो विधायिका किसी न किसी प्रकार से कार्यपालिका पर अपना नियंत्रण रख ही रही है। और जुडिशरी हमने देखा है कि यह जो है विधायिका द्वारा दिए गए बनाए गए कानूनों को मूल अधिकारों के आधार पर या फिर यूँ कह लीजिए तो उन उस हद तक शून्य घोषित कर सकता है जिस हद तक वह जो है क्या कहते हैं उसको, हमारे मूलभूत अधिकारों या फिर उसको क्या बोलेंगे भाई जो केशवानंद भारती के बाद में आया था, अरे एक सेकंड रुकिए, तो कभी-कभी वर्ड्स जो है ना वो स्लिप कर जाते हैं दिमाग में। तो जो संविधान का मूलभूत ढांचा है, हम लोग क्या बात कर रहे थे? हम लोग बात कर रहे थे कि एक तरफ थी कार्यपालिका, दूसरी तरफ था जुडिशरी और तीसरा था हमारा अंग कौन सा आता है, विधायिका का। ठीक है, तो कार्यपालिका विधायिका विधायिका के प्रति जवाबदेह रहती है, इस कारण विधायिका जो है वह कार्यपालिका पर अपना नियंत्रण बनाती है। दूसरी तरफ हमको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती के बाद में यह निर्णय देते हुए कहा कि भैया आप किसी भी प्रकार का ऐसा कानून नहीं बना सकते हो जो संविधान के मूलभूत ढांचे के खिलाफ हो। अब इस मूलभूत ढांचे की परिभाषा जो है वह सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं दी गई और समय-समय पर सुप्रीम कोर्ट इसमें बताता रहता है कि कौन सी चीज़ संविधान के मूलभूत ढांचे में आएंगी या कौन सी चीज़ संविधान के मूलभूत ढांचे के अंतर्गत नहीं है। तो हुआ क्या, इससे कार्यपालिका का नियंत्रण तो पहले संवैधानिक स्तर पर विधायिका के द्वारा किया जाता था, जुडिशरी भी समय-समय पर विधायिका द्वारा दिए गए बनाए गए कानूनों पर अपना आदेश दे सकती। तो हमने देखा क्या, यहाँ पर कंट्रोल की बात हो रही है। ठीक है, तो हमारे यहाँ शक्तियों के नियंत्रण का सिद्धांत है, न कि शक्तियों के कठोर पृथककरण का। ठीक है, तो फिलहाल आइए चलिए देखते हैं अगले प्रश्न के बारे में। ये देखिए, यह पीसीएस मंत्रा का टेस्ट नंबर टू है जिसके बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं और हमारे PAID GROUP का टेस्ट नंबर इलेवन है। भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा को किस देश के संविधान से लिया गया है? ए संयुक्त राज्य America, B Ireland, C United Kingdom या डी ऑस्ट्रेलिया। छोटे-छोटे प्रश्न हैं, जल्दी से कंप्लीट हो जाएंगे। देखिए, हमारे भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा को ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना की भाषा के अलावा आर्टिकल नंबर 301 से 307 तक की बातें, यानी कि व्यापार, वाणिज्य और समागम संबंधी प्रावधान और साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया के ही संविधान से समवर्ती सूची का भी प्रावधान हमारे भारतीय संविधान में लिया गया है। तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से तीन बातें ली गई हैं। पहला, प्रस्तावना की भाषा, दूसरा, व्यापार, वाणिज्य और समागम संबंधी प्रावधान और तीसरा, समवर्ती सूची का प्रावधान। ठीक है, आइए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है। एक तरफ विभिन्न आर्टिकल्स दिए हुए हैं और दूसरी तरफ इन आर्टिकल्स के अंतर्गत आने वाले विभिन्न प्रावधान दिए हुए हैं। ठीक है, आपको बताना है कि क्या यह प्रावधान दिए गए आर्टिकल से सुमेलित हैं अथवा नहीं, नीचे दिए गए कूट के माध्यम से। पहला है कानून का समान संरक्षण, अनुच्छेद पंद्रह।
दूसरा, अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद 18, तीसरा, लोक नियोजन में अवसर की समानता अनुच्छेद 16। कूट है ए एक और दो, बी दो और तीन, सी केवल दो या डी केवल तीन। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह सामान्य सा है और आप सबको इससे सुपरिचित होना अत्यंत अनिवार्य है और मेरे ख्याल से आप लोग सुपरिचित होंगे भी। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी केवल और केवल कथन नंबर तीन यानी कि लोक नियोजन में अवसर की समानता की बात की गई है अनुच्छेद 16 में, जबकि विधि के समक्ष समान संरक्षण या कानून का समान संरक्षण दिया गया है अनुच्छेद 14 में। अस्पृश्यता के अंत की बात करता है आर्टिकल नंबर 17। अनुच्छेद 15 जो है यह बात करता है जन्म, लिंग, स्थान, जाति, धर्म आदि के स्थान आदि के आधार पर विभेद या अंतर को प्रतिषेध करता है अनुच्छेद 15। और अनुच्छेद 18 में उपाधियों के अंत के बारे में बात की गई है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले लेक-, अगले प्रश्न की तरफ। लेक्चर कह रहा हूँ मैं। पूछा जा रहा है कि निजता के अधिकार को मूल अधिकार का दर्जा दिया गया है, यह संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? ए अनुच्छेद 19, बी अनुच्छेद 21, सी अनुच्छेद 23 या डी अनुच्छेद 22। चलिए, जो सही आंसर है इसका ध्यान से देखिए, निजता का अधिकार आपके शरीर से संबंधित है। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझने का प्रयास करिए। कभी-कभी होता है कि हमें नहीं पता होता है, जैसे सोने का अधिकार आ गया, घूमने का अधिकार आ गया, ठीक है, तो इनके बारे में थोड़ा सा विचार करिए, ठीक, और देखिए कि इस प्रकार के शरीर संबंधी अधिकारों की बात कहाँ पर की जा सकती है। ध्यान दीजिएगा कि जब आप आर्टिकल नंबर 20, फिलहाल इसका जो सही answer article option number B article number 21 है। देखिए जब आप आर्टिकल नंबर 21 को देखेंगे तो वहाँ पर लिखा है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो जो भी चीज़ें शरीर से संबंधित आए आप सीधा-सीधा उसमें दैहिक स्वतंत्रता के साथ चले जाइएगा, ठीक है, बिल्कुल आपका आंसर सही होगा। हालांकि घूमने का अधिकार हमारा किस अनुच्छेद के अंतर्गत मूलभूत अधिकार है, जरा इसके बारे में कमेंट करके आप लोग बताइएगा। और वह एक एक्सेप्शन भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है जो मैंने अभी बताया उसका, तो थोड़ा सा देखिएगा इसको, ठीक है, कमेंट ज़रूर करिएगा इसके बारे में, अच्छा प्रश्न है। फिलहाल निजता का अधिकार जो है यह हमारा अनुच्छेद 21 के अंतर्गत दिया जाने वाला प्राण एवं दैहिक अधिकार के अंतर्गत आता है। इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने 2017 के पुट्टा स्वामी वाद में निर्णय दिया था। नाम इनका भी ध्यान रखिएगा। 2017 के पुट्टा स्वामी वाद में सुप्रीम कोर्ट की नौ सदस्यीय पीठ ने यह निर्णय दिया था कि जो निजता का अधिकार है वह मौलिक अधिकार है और यह जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न के बारे में। एक सेकंड वेट करिए तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है। ए अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, बी अनुच्छेद 29 धर्म के अंतःकरण की स्वतंत्रता, या सी अल्पसंख्यक वर्गों द्वारा शिक्षा संस्थानों की स्थापना और उनका संचालन, या डी अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है ना वह है यहाँ नीचे से ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 29 में धर्म के अंतःकरण के स्वतंत्रता की बात नहीं कही गई है। धर्म के अंतःकरण की स्वतंत्रता की बात या धर्म के प्रचार प्रसार करने का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद 25 में, जबकि अनुच्छेद 29 जो है यह आप देखेंगे कि अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण संबंधी अधिकारों की बात करता है, जिसके अंतर्गत अगर आप अनुच्छेद 29 का खंड एक देखेंगे तो वहाँ पर बात की गई है कि यदि भारत राज्य के अंतर्गत रहने वाले किसी भी व्यक्ति का या किसी भी समुदाय का कोई विशेष भाषा, लिपि, संस्कृत आदि है तो उसको उसकी संरक्षा करने का अधिकार होगा। वहीं आगे बढ़ते हुए अनुच्छेद 29 यह भी कहता है कि यदि कोई ऐसा शिक्षा संस्थान है जो कि राज्य द्वारा वित्त पोषित या फिर यूँ कह लीजिए तो राज्य द्वारा स्थापित है या फिर जिसको अन्य प्रकार से राज्यों की निधि से सहायता प्रदान की जा रही हो, उसमें किसी भी व्यक्ति को प्रवेश से वंचित नहीं किया जाएगा। उसके धर्म, मूल वंश, जाति या भाषा या इनमें से किसी भी एक के आधार पर। फिलहाल बाकी अन्य सभी सही सुमेलित हैं, इनको देखते चलिए। अनुच्छेद 26 में बात की गई है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन के स्वतंत्रता के बारे में, तो अनुच्छेद 30 में बात की गई है अल्पसंख्यकों द्वारा शिक्षा संस्थानों की स्थापना और इनके संचालन के बारे में, और वहीं अनुच्छेद 32 में बात की गई है हमारे दिए हुए सभी मूलभूत संवैधानिक अधिकारों की सुरक्षा के बारे में। ठीक है, देखिए इसे भी मूल अधिकार के अंतर्गत रख दिया गया है ताकि इसकी भी अवहेलना या फिर इसका भी हनन राज्य द्वारा न किया जा सके।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन नीति निदेशक तत्वों के बारे में सही है? पहला, इसका स्रोत संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान है। दूसरा, बी, इसका उद्देश्य भारत को कल्याणकारी राज्य बनाना है। सी, न्यायालय द्वारा इसे लागू कराया जा सकता है। या डी, राज्यों को इसे लागू करने के लिए केंद्र सरकार दिशा निर्देश जारी करता है। चलिए देखिए, हमारे संविधान के भाग चार में आर्टिकल नंबर 36 से लेकर के 51 तक, यानी कि अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक जो भी प्रावधान है वह सब नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत आते हैं और जिसका उद्देश्य है भारत को एक कल्याणकारी राज्य बनाना। अर्थात दिए गए कथनों में से जो विकल्प सही है वह है ऑप्शन नंबर बी। बात करें अगर हमारे संविधान में दिए हुए नीति निदेशक तत्वों के स्रोत के बारे में, तो इसका स्रोत संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान नहीं, इसका स्रोत आयरलैंड का संविधान है। और आर्टिकल नंबर 37 को अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर यह बताया गया है कि इस भाग में दिए गए किसी भी विषय का जो है वह न्यायालय द्वारा प्रवर्तन नहीं कराया जा सकता है। कुछ इस प्रकार की, या ऐसे कुछ एग्जैक्ट शब्द तो मुझे आपको भी पता है कि ऐसे नहीं याद होगा, ठीक है। तो न्यायालय में परिवर्तन के प्रवर्तन के रोक की बात या इन्फोर्समेंट कराने की बात की गई है कहाँ पर? आर्टिकल नंबर 37 के अंतर्गत, ठीक है। तो न्यायालय द्वारा नीति निर्देशक तत्वों को लागू नहीं करवाया जा सकता है और न तो केंद्र सरकार इस संबंध में राज्यों को किसी भी प्रकार का दिशा निर्देश जारी कर सकती है। मतलब राज्यों को पूरी तरीके से यह अधिकार दिया गया है कि वह हमारे संविधान में दिए गए कल्याणकारी भावनाओं या कल्याणकारी राज्य को बनाने के लिए दिए गए नीति निर्देशक सिद्धांतों को किस प्रकार से लागू करें और किस तरह से उनको हमारे हित में कार्यान्वित करें। तो फिलहाल आइए चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न के बारे में। पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ए, अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों का गठन, बी, अनुच्छेद 44 समान नागरिक संहिता, सी, अनुच्छेद 50 कृषि एवं पशुपालन का गठन, या डी, अनुच्छेद 41 कुछ दशाओं में काम पाने का अधिकार। चलिए आसान प्रश्न है और आसान सा उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 50 में न्यायपालिका और कार्यपालिका के पृथक्करण की बात कही गई है, न कि कृषि एवं पशुपालन के संदर्भ में बात की गई है, ठीक है। देखिए कृषि एवं पशुपालन के गठन की बात की गई है आर्टिकल नंबर एट में, ठीक है। और आर्टिकल नंबर फिफ्टी, पचास में क्या बात की गई, इसमें बात की गई कार्यपालिका और जुडिशरी के संदर्भ में विभाजन की, ठीक है, कि इनका इनसे अलग-अलग अस्तित्व बना रहेगा, यह व्यवस्था या यह प्रावधान की गया गया है अनुच्छेद 50 में। जबकि अनुच्छेद 48 बात करता है कृषि एवं पशुपालन के गठन को लेकर के। बाकी अन्य सभी सही सुमेलित हैं। अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों के गठन की बात कही गई है, तो 44 में जो है यह बात करता है समान नागरिक संहिता की, आजकल कुछ ज़्यादा ही चर्चा में रहता है। और वहीं अनुच्छेद 41 हमको कुछ दशाओं में काम पाने के अधिकार की बात करता है, ठीक है, मनरेगा इसी के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि मूल कर्तव्यों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसे बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 द्वारा संविधान में जोड़ा गया है। दूसरा, इसे सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान में जोड़ा गया है। तीसरे, वर्तमान में इनकी संख्या 11 है। कूट है ए एक और दो, बी दो और तीन, या डी सी एक और तीन, या डी एक दो और तीन। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर डी। अभी फ़िलहाल हमको नहीं दिख रहा है। यहाँ पर बात करते हैं, देखिए हमारे संविधान में मूल कर्तव्यों को देखिए, पहली चीज़ तो संविधान के मूल पाठ में या मूल भाग में यह मूल कर्तव्यों की व्यवस्था नहीं थी, इसको जानते चलिएगा। मूल कर्तव्य हमारे संविधान में बाद में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से जोड़े गए थे सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों के आधार पर, ठीक है। 1976 में जब बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से ये मूल कर्तव्य हमारे संविधान में जोड़े गए, तब वहाँ पर बात की गई थी 10 मूल कर्तव्यों के बारे में, जबकि आगे चल कर के 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन के अंतर्गत एक अन्य मूल कर्तव्य जोड़ा गया, जिसके साथ ही मूल कर्तव्यों की संख्या बढ़ करके 11 हो गई। इस छियासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़े गए ग्यारहवें मूल कर्तव्य में बात की गई थी कि जो भी बच्चे 6 से 14 साल की उम्र के अंतर्गत आते हैं, उनके अभिभावक उनको पढ़ाने का सुअवसर प्राप्त करवाएंगे, ठीक है, कुछ इस प्रकार की बातें कही गई थी। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन मूल अधिकारों को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है? ए अनुच्छेद 19 और 20, बी अनुच्छेद 20 और 21, सी अनुच्छेद 19 और 23, डी अनुच्छेद 14 और 15।
चलिए, तो राष्ट्रीय आपातकाल के समय भी नहीं निलंबित होने वाले अनुच्छेद हैं अनुच्छेद 20 और 21। इसके लिए आर्टिकल नंबर 359 आप लोग एक बार ज़रूर ध्यान से देखिएगा। फिलहाल मोटा-मोटी एक बात कर लेते हैं इनके बारे में कि देखिए, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से, कब? चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से अनुच्छेद 20 और 21 को राष्ट्रीय आपातकाल के समय भी निलंबित नहीं होने का प्रावधान किया गया था। देखिए, अनुच्छेद 20 हमको कुछ दशाओं में स्वयं के विरुद्ध साक्षी होने या अभिरक्षण से स्वतंत्रता प्राप्त करने का अधिकार प्रदान करता है, तो अनुच्छेद 21 हमको प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करता है। ठीक है, तो इन अधिकारों का आपातकाल के समय भी बनाए रहने का यह उद्देश्य रखा गया था कि कभी भी यदि देश में आपात की व्यवस्था आ जाती है तो सरकारें जो हैं वह मनमानी रूप से किसी को भी गिरफ्तार न कर लें। ठीक है, बाकी सभी अन्य मूल अधिकारों को राष्ट्रपति एक उद्घोषणा के माध्यम से निलंबित करता है, वे स्वतः निलंबित नहीं होते हैं। ठीक है, स्वतः निलंबित होने वाला अधिकार अनुच्छेद 19 है। ठीक है, आर्टिकल नंबर 358 एक बार ध्यानपूर्वक देखिएगा। चलिए फिलहाल बात कर लेते हैं अगले प्रश्न के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, राष्ट्रपति शासन के दौरान राज्यसभा का विघटन हो जाता है। दूसरा, लोकसभा की अवधि को एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। तीसरा, भारत में एक बार भी वित्तीय आपात की उद्घोषणा नहीं हुई है। दिए गए कथनों में से कौन सा सही है? ए एक और दो, बी दो और तीन, सी एक और तीन या डी एक दो और तीन। आपातकाल की स्थितियों के बारे में बात की गई है इस प्रश्न में। ठीक है, तो फिलहाल ध्यानपूर्वक देखिए कि राज्यसभा का विघटन हो जाता है। राज्यसभा हमने पढ़ा है कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है जिसका विघटन नहीं हो सकता है। ठीक है, बल्कि इसके एक बटे तीन सदस्य जो है वो प्रत्येक दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त या फिर रिटायर हो जाते हैं और उनके स्थान पर नए सदस्यों का चयन कर लिया जाता है। फिलहाल आर्टिकल नंबर 83 सब क्लास वन में यह चीज़ बताई गई है कि जो राज्यसभा है वह एक स्थायी सदन है और इसका विघटन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, जबकि लोकसभा को जो है वह एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है जब अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल प्रवृत्ति में हो या आपातकाल लागू हो। लेकिन ध्यान रखिएगा कि लोकसभा के कार्यकाल को एक बार में अधिकतम एक वर्ष के लिए ही बढ़ाया जा सकता है। यदि दोबारा ऐसा करने की आवश्यकता होती है तो इस संदर्भ में दोबारा आदेश दिया जाएगा। ठीक है, और किसी भी दशा में यदि आपातकाल हट जाता है तो यह व्यवस्था छः माह से अधिक के लिए लागू नहीं होगी। ठीक है, इस प्रकार की बातें की गई हैं आर्टिकल नंबर 83 के सब क्लास 2 या उपखंड 2 में बात कही गई है। ठीक है, और दूसरी और सबसे अंतिम बात कि हमारे देश में अभी तक किसी भी प्रकार के वित्तीय आपात की उद्घोषणा नहीं हुई है। ठीक है, तो फिलहाल इस प्रश्न में हमने देखा कि पहला विकल्प गलत है, पहला स्टेटमेंट गलत है, बाकी दोनों सही हैं। तो विकल्प में कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 2 और 3 जो है वह सही हैं। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान का प्रथम संशोधन संबंधित है ए पहली अनुसूची से, बी तीसरी अनुसूची से, सी नौवीं अनुसूची से या डी ग्यारहवीं अनुसूची से। चलिए, हमारे संविधान का पहला संशोधन जो है वह 1951 में ही हो गया था और इसके माध्यम से हमारे संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, जिसका कि सुप्रीम कोर्ट या जिसको संरक्षण प्रदान किया गया था, जिसमें जिसके अंतर्गत राज्यों के कानून को न्यायालयों से, ठीक है, क्यों? तो देखिए, दरअसल संपत्ति के अधिकार को जो है मूल अधिकार के अंतर्गत शामिल कर लिया गया था। ठीक है, तो अब चूंकि विकास का कार्य, डेवलपमेंट का कार्य करना अनिवार्य था और इसके लिए ज़मीन की आवश्यकता थी और साथ ही साथ जमींदारी व्यवस्था को भी समाप्त करना अनिवार्य था। लेकिन जब संपत्ति का अधिकार मूलभूत अधिकार हो गया तो किस प्रकार से हम किसी की भूमि का जो है किसी अन्य को दे सकते हैं या फिर उसका उपयोग कर सकते हैं, वह तो चला जाएगा सीधा सुप्रीम कोर्ट। तो इस व्यवस्था से बचाव के लिए जमींदारी कानूनों के उन्मूलन के लिए जो है या उनको जमींदारी के उन्मूलन या जमींदारी कानूनों को लागू करने के लिए नौवीं अनुसूची बनाई गई, जिसके अंतर्गत राज्यों के कानूनों को संरक्षण प्रदान किया गया सुप्रीम कोर्ट या किसी भी न्यायालय के अवलोकन से। ठीक है, और साथ ही साथ इसमें दो नए अनुच्छेद भी जोड़े गए, अनुच्छेद इकतीस ए और अनुच्छेद इकतीस बी, जिसमें किसी भी व्यक्ति के संपत्ति को अर्जित करने के बारे में या राज्य सरकार उसकी संपत्ति को किस प्रकार से ले सकती है इस बारे में प्रावधान किया गया, जिसमें इकतीस ए के अंतर्गत ली गई संपत्ति के बदले प्रतिकर देने की बात या फिर जो मुआवजा दिया जाता है उसकी बात कही गई। तो इकतीस बी के अंतर्गत यह कहा गया कि इसके अंतर्गत बनाई गई या लाए गए किसी भी नियम को हमारे संविधान में दिए गए मूलभूत अधिकारों के अंतर्गत शून्य नहीं माना जाएगा। कुछ इस प्रकार के प्रावधान दिए गए थे। ठीक है, फिलहाल अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है। ए छियासीवां संविधान संशोधन शिक्षा का अधिकार, बी इकसठवां संविधान संशोधन मताधिकार की आयु कम करना, सी बावनवां संविधान संशोधन दल बदल कानून, या डी इक्यानवेवां संविधान संशोधन राष्ट्रीय न्यायिक आयोग का गठन। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह तो है ऑप्शन नंबर डी, इक्यानवेवें संविधान संशोधन जो है वह राष्ट्रीय न्यायिक आयोग की बात नहीं करता है। इक्यानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से मंत्रिपरिषद के आकार को सीमित करने की व्यवस्था की गई थी। ठीक है, हुआ क्या था कि लोग कई कई मंत्री बन जाते थे एक ही सरकार में, तो अब उनको अलग से सुविधा, उनको अलग से चीज़ें, लोग आए गठबंधन की मजबूरियों के कारण किसी को भी बुला लिया, एक दल जीता हुआ है, एक व्यक्ति जीता हुआ है मात्र चुनाव, और उसको भी मंत्री बना दिया गया। तो कुछ इस आधार पर इन सब चीज़ों के दुरुपयोग को रोकने के लिए इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से केंद्र में और राज्यों में मंत्रिपरिषद की संख्या को सीमित करने का प्रावधान किया गया। इस इक्यानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से संघ के लिए अनुच्छेद पचहत्तर एक में एक बात, अनुच्छेद पचहत्तर एक के बाद ए और बी उपखंड जोड़े गए, जिनमें कहा गया कि लोकसभा के सदस्यों की संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा मंत्रिपरिषद का आकार, या केंद्रीय मंत्रियों की कुल संख्या जो है वह लोकसभा सदस्यों की सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। वहीं राज्यसभा के बारे में भी सेम प्रावधान किया गया था। यहाँ पर अनुच्छेद एक सौ चौंसठ सब क्लास वन के बाद दो उपखंड जोड़े गए, वन ए और वन बी, जिसमें भी सेम बातें कही गई। साथ ही साथ एक शर्त रखी गई कि राज्यों में मंत्रियों की कुल संख्या जो है वह मुख्यमंत्री सहित बारह से कम भी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, एक न्यूनतम सीमा भी रखी गई है। ठीक है, तो फिलहाल चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। दो हज़ार तीन में हुआ था यह इक्यानवेवां संविधान संशोधन। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत का महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। दूसरा, यह भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी है।
तीसरा, यह मुख्य न्यायाधीश को विधिक मामलों में परामर्श दे सकता है। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन जो है वह सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल एक और दो, सी दो और तीन, डी एक दो और तीन। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एक और दो सही है। भारत का मुख्य न्यायाधीश है तो भैया यह जो है मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, मुख्य न्यायाधीश कह रहा हूँ, भारत का महान्यायवादी है, भारत सरकार का महान्यायवादी है, तो यह मुख्य न्यायाधीश को क्यों विधिक मामलों में परामर्श देगा। ठीक है, तो देखिए अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत भारत में मुख्य न्यायवादी की मुख्य मुख्य एक सेकंड, अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत हमारे देश में महान्यायवादी की व्यवस्था की गई है या महान्यायवादी का के पद का सृजन किया गया है। और महान्यायवादी की नियुक्ति जो है केंद्र में राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है मंत्रिपरिषद के सलाह के उपरांत। ठीक है, कहाँ पर बात की गई है इसके बारे में, तो अनुच्छेद छिहत्तर में बात की गई है। और भारत का महान्यायवादी जो है भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है और जो विधिक मामलों में भारत सरकार को परामर्श दे सकता है। ठीक है, यह अपने कर्तव्यों के निर्वहन में इसको देश के किसी भी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार होता है। कर्तव्यों के निर्वहन कहने का मतलब क्या है, इसका कर्तव्य क्या है, तो भारत सरकार की पैरवी करना। ठीक है, तो भारत सरकार की पैरवी करने को लेकर के यह देश के किसी भी न्यायालय में खड़ा हो सकता है या देश के किसी भी न्यायालय के समक्ष उपस्थित होने का अधिकार रखता है। ठीक है, और साथ ही साथ यह भी जानते चलिए कि यह दोनों सदनों के किसी भी सदन की बैठक में भाग ले सकता है, लेकिन उसमें मत देने का अधिकार या मतदान की स्थिति में वह जो है मतदान नहीं करेगा। ठीक है, कौन? भारत का महान्यायवादी, और इसे कैबिनेट मंत्री का दर्जा नहीं प्राप्त है। ठीक है, या मंत्री का दर्जा इसको नहीं प्राप्त है, मंत्रिपरिषद के सदस्य का दर्जा जो है महान्यायवादी को नहीं मिला है। साथ ही साथ महान्यायवादी जो है वह अपनी व्यक्तिगत प्रैक्टिस भी कर सकता है, क्योंकि इसका पद जो है वह सरकारी पद नहीं है या किसी प्रकार का सरकारी कर्मचारी नहीं है। ठीक है, लेकिन एक कंडीशन है कि यह भारत सरकार के खिलाफ किसी मुकदमे की पैरवी नहीं कर सकता है। ठीक है, तो चलिए इसी से संबंधित दो तीन और प्रश्न हैं, इनको भी फटाफट कर लेते हैं। पूछा जा रहा है कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए, इसे भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है।
बी, यह संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकता है। सी, यह संसद की संयुक्त बैठक में भाग ले सकता है। डी, इसे मंत्रिपरिषद सदस्य का दर्जा प्राप्त है। तो अभी अभी आपको बताया गया कि इसे जो है कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त नहीं होता है। महान्यायवादी भारत के संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही या इनकी संयुक्त बैठक में भाग ले सकता है, लेकिन इसे मतदान होने की स्थिति में मत देने का अधिकार नहीं है। ठीक है, और साथ ही साथ अपने कर्तव्यों के निर्वहन में महान्यायवादी को भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत का महान्यायवादी सरकारी कर्मी की श्रेणी में आता है। दूसरा, यह निजी प्रैक्टिस नहीं कर सकता है। उपरोक्त में से कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी दोनों या डी दोनों में से कोई नहीं। तो भारत का महान्यायवादी जो है यह सरकारी कर्मी की स्थिति में श्रेणी में नहीं आता है और यह अपनी निजी प्रैक्टिस भी कर सकता है। इस कारण दिए गए विकल्प में से कौन सा विकल्प सही होगा? ऑप्शन नंबर डी, दो के दोनों कथन जो हैं वह गलत है। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि भारत के निम्न प्रधानमंत्री और उनके कार्यकाल पर विचार कीजिए। पहला चंद्रशेखर, दूसरा वीपी सिंह, तीसरे राजीव गांधी, चौथे पीवी नरसिम्हा राव। कार्यकाल के अनुसार आपको इनका क्रम लगाना है। ए एक दो तीन चार, बी चार एक तीन दो, सी तीन दो एक चार, डी दो तीन चार एक। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर सी तीन दो चार एक। राजीव गांधी का कार्यकाल था कब से कब तक का? एट्टी फोर, एट्टी फोर लिख दूँ ना बस, नाइनटीन एट्टी फोर रहेगा, ठीक है। एट्टी फोर से एट्टी नाइन तक राजीव गांधी का कार्यकाल रहा था। वीपी सिंह का कार्यकाल रहा था नाइनटीन एट्टी नाइन से एट्टी नाइन से लेकर के नाइन्टी तक का। उसके बाद जो है बताइए चंद्रशेखर का कार्यकाल रहा था कब से कब तक का? 1990 से इक्यानवे तक का। और सबसे अंत में बात आई हमारे पीवी नरसिम्हा राव की, जिनका कार्यकाल इक्यानवे से लेकर के छियानवे तक यानी कि पाँच वर्ष तक चला था। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न के बारे में। इसमें कुछ ऐसा समझने समझाने वाला है तो नहीं। पूछा जा रहा है कि भारत के पहले महान्यायवादी थे A Soli Sorabjee, B M C Setalvad, C K Parasaran या डी जी ई वाहनवती। चलिए, तो हमारे देश के प्रथम महान्यायवादी थे एम सी सीतलवाड़, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक, नेक्स्ट भारत के राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह संसद का अभिन्न अंग होता है। दूसरा, यह देश का प्रथम नागरिक होता है। तीसरा, यह संघीय कार्यपालिका का प्रधान होता है। सब के सब जो है किसी न किसी आर्टिकल में डायरेक्ट रूप से दिए हुए हैं। उपरोक्त में से आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है वह सही है। ए एक और दो, बी दो और तीन, सी एक और तीन या डी एक दो और तीन। जरा सा मेहनत अगर फोकस कर लें तो संविधान जो है वह आपके मैथ की तरह हो जाएगी पॉलिटी, एक भी क्वेश्चन जो है इसमें से गलत नहीं हो सकता है। फिलहाल जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर डी, तीन के तीनों स्टेटमेंट जो है सही है। आर्टिकल नंबर 79 पहले स्टेटमेंट के लिए आप देखिएगा, आर्टिकल नंबर 53 दूसरे स्टेटमेंट के लिए आप देखिए, आर्टिकल नंबर बताइए कौन सा आप देखेंगे इस दूसरे नंबर के स्टेटमेंट के बारे में कि हमारा राष्ट्रपति जो है वह देश का प्रथम नागरिक होता है और साथ ही साथ संघीय कार्यपालिका का प्रधान भी होता है। इस संदर्भ में कौन सा आर्टिकल आप देखेंगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए थोड़ा-थोड़ा आप लोग भी साथ में मिल कर के प्रयास करेंगे तभी चीज़ें आसान होती हैं, ठीक है, और याद होती हैं। मुझे क्या है मैं बता सकता हूँ आसानी से, लेकिन थोड़ा सा प्रयास कीजिए आप लोग भी। नेक्स्ट, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के संदर्भ में निम्न पर विचार कीजिए। पहला, लोकसभा के सभी सदस्य, दूसरा, राज्यसभा के सभी सदस्य, तीसरा, राज्य विधानमंडलों के सदस्य। बताना है कि उपरोक्त में से कौन राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं होते हैं। ए एक और दो, बी दो और तीन, सी एक और तीन या डी एक दो और तीन। चलिए, तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, तीन के तीनों ही राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं होते हैं। कैसे? तो लोकसभा के सभी सदस्य नहीं और न राज्यसभा के सभी सदस्य, यहीं पर गलत हो जाता है, ठीक है। लोकसभा के केवल और केवल निर्वाचित सदस्य और इसी प्रकार से राज्यसभा के भी केवल और केवल निर्वाचित सदस्य या इलेक्टेड मेंबर ही भाग लेते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में। वहीं राज्य विधानमंडल में दो भाग होता है, एक विधान परिषद होता है और एक होता है विधानसभा, यानी कि एक उच्च सदन और एक निम्न सदन होता है। तो दोनों सदनों के सदस्य भाग नहीं ले सकते हैं, केवल और केवल निम्न सदन यानी कि विधानसभा के सदस्य, या फिर सीधे सीधे कह लीजिए तो ऐसे सदस्य जिनका कि निर्वाचन होता है किसी न किसी प्रकार से किसी न किसी लेजिस्लेटिव असेंबली में, वह भाग ले सकते हैं, लेकिन मनोनीत सदस्य जो है वह राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो राज्यों की विधानसभाओं के भी केवल निर्वाचित सदस्य, लोकसभा के भी केवल निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के भी केवल निर्वाचित सदस्य, लिख दूं इलेक्टेड मेंबर, और राज्यों की विधानसभा के भी केवल इलेक्टेड मेंबर ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से दो केंद्र शासित प्रदेश भी हैं जहां पर विधानसभाओं का चुनाव होता है, उनमें शामिल है दिल्ली और पुडुचेरी। तो यहाँ के भी निर्वाचित सदस्य जो है वह राज्य राष्ट्रपति के चुनावों में या राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग ले सकते हैं। ठीक है, कहाँ पर इसके बारे में प्रावधान है? तो आर्टिकल नंबर 54 में राष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंधी प्रावधान दिया गया है। नेक्स्ट और अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है? ए एकल संक्रमणीय मत प्रणाली, बी वयस्क मताधिकार, सी अप्रत्यक्ष निर्वाचन, डी नियत निर्वाचक मंडल। तो हमने देखा कि राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए एक नियत निर्वाचक मंडल होता है जो कि होता है लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के और निर्वाचित सदस्यों के से मिलकर के जो निर्वाचक मंडल बना होता है। दूसरी चीज, यह किस प्रकार का चुनाव हो गया? आप तो भाग ले नहीं रहे हैं, आप इनडायरेक्टली मतलब आपने जिनको चुना वे चुन रहे हैं राष्ट्रपति। तो यह राष्ट्रपति का चुनाव जो है वह अन, क्या कहते हैं, अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। निर्वाचन राष्ट्रपति का अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। ठीक है, अब जो सदस्य गए हैं वह वयस्क हैं नहीं वयस्क हैं, इसका कंडीशन राष्ट्रपति के निर्वाचन को लेकर के नहीं है। हालांकि वे सदस्यों उन सदस्यों के बारे में अलग से प्रावधान है कि किस सदन के उम्र, सदस्य के उम्र की क्या सीमा होगी, क्या सीमा नहीं होगी। सामान्यतः वे सभी वयस्क होते हैं, लेकिन राष्ट्रपति के निर्वाचन में इस प्रकार का कोई प्रावधान नहीं है कि जो वयस्क लोग हैं वे ही मतदान कर सकते हैं। उसमें बस इतनी बात कही गई है कि जो भी इन इन सदनों के सदस्य हैं वह मत दे सकते हैं या राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग ले सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वह गलत है और राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है वह एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के आधार पर होता है। ठीक है, कहाँ पर यह सारी बातें कही गई? तो आर्टिकल नंबर 55 के सब क्लास 3 में यह सारी बातें कही गई हैं। नेक्स्ट और अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं कि राष्ट्रपति राज्यसभा में निम्न में से किस क्षेत्र से कुछ सदस्यों का मनोनयन नहीं कर सकते हैं। ठीक है, राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो इन 12 सदस्यों में कौन-कौन सी खूबियां होती हैं, किन-किन क्षेत्रों से ये 12 सदस्य हो सकते हैं, यह आपको पता होना चाहिए। तब आप बता सकते हैं कि राष्ट्रपति जो है वह इन क्षेत्रों से इन 12 सदस्यों में किसी व्यक्ति को नहीं ले सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल ए विज्ञान, बी कला, सी सहकारिता या डी समाज सेवा। चलिए, तो आर्टिकल नंबर 80, ठीक है, आर्टिकल नंबर या अनुच्छेद 80 में राष्ट्रपति के अधिकार दिया, राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है जो कि साहित्य, साहित्य यहाँ नहीं है ना, साहित्य लिख देता हूँ मैं, जो कि साहित्य, विज्ञान, कला एवं समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या अनुभव रखते हों। ठीक है, सह, सहकारिता या कोऑपरेशन की बात नहीं कही गई है। चार कंडीशन है, या तो साहित्य या विज्ञान या कला या फिर समाज सेवा का विशेष ज्ञान या अनुभव रखने वाले व्यक्तियों में से बारह सदस्यों को राष्ट्रपति राज्यसभा के अंदर मनोनीत कर सकता है, अनुच्छेद अस्सी के अंतर्गत। बात कर लेते हैं अपने इस लेक्चर के अंतिम प्रश्न के बारे में, जहां पूछा जा रहा है कि राष्ट्रपति को निम्न में से किसे उसके पद से हटाने का अधिकार प्राप्त नहीं है। ए संघ के मंत्री, बी राज्यों के राज्यपाल, सी महान्यायवादी या डी कैग नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। चलिए, तो ये सभी, इन सभी के साथ कंडीशन है कि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद को धारण करते हैं, जबकि कैग जो है वह एक स्वतंत्र नियामक की तरह कार्य करता है। इसको संविधान के अंतर्गत सृजित किया गया यह एक पद है जिसके बारे में कठोर प्रावधान भी किए गए हैं। कठोर प्रावधान कहने का मतलब जिसको हटाने के लिए बहुत मुश्किल चीज़ों से गुजरना पड़ता है सरकार को या राष्ट्रपति को। आर्टिकल नंबर 148 सब क्लास वन से इसको इस प्रकार की सुरक्षा प्रदान की गई है कि कैग को हटाने के लिए एक विशेष प्रक्रिया होगी जिसमें संसद के दोनों सदनों से पारित प्रस्ताव के आधार पर ही इसको हटाया जा सकता है। फिलहाल जब कैग पढ़ेंगे तो अच्छे से इसको देखेंगे, बहुत सारी और कंडीशंस इसमें हैं। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट और अगले टेस्ट सीरीज में, अगले लेक्चर में बात करेंगे हम लोग टेस्ट के आगे के 50 से 55 प्रश्नों के बारे में। तो thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।